साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ, तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, कृतिका को ऑफिस से घर आने में आज फिर से देर हो गई, तो कृतिका की सास कहने लगी, पता नहीं रोज रोज ये कृतिका कहाँ रह जाती है। आजकल देख रही हूँ ऑफिस से बहुत देरी से घर आती है। लापरवाही की भी हद होती है। अब घर में खाना कौन बनाएगा? लगता है कृतिका को अपने घर परिवार की कोई चिंता ही नहीं। साध संगत जी, कृतिका के ऑफिस में एक ज़रूरी मीटिंग थी जिसकी जिम्मेदारी कृतिका पर थी। कृतिका के ऑफिस में बेहतरीन प्रदर्शन और काम के चलते उसकी कंपनी को एक नया ऑर्डर भी मिल गया था और एडवांस पेमेंट भी कर दी गई थी। कृतिका के काम से उसके ऑफिस में सभी खुश थे, इसीलिए उसका वेतन भी बढ़ा दिया गया था। कृतिका बहुत खुश थी। वो कड़ी मेहनत करके लगातार उन्नति कर रही थी। कृतिका ने घर जाते समय परिवार का मुंह मीठा कराने के लिए मिठाई खरीदी और बड़ी खुशी से अपने घर पर आ गई। जैसे ही कृतिका अपनी गाड़ी से उतरी तो उसकी सास ने नाराज़ होते हुए कहा, क्या तुम्हें किसी की कोई फिक्र है या नहीं? तुम लापरवाह होती जा रही हो। दिन भर बच्चों को संभालने से और घर के कामों से मेरी तबीयत खराब रहने लगी है। कृतिका ने धीरे से अपनी सास को कहा कि माँ जी, मैंने तो समीर को फ़ोन करके कह दिया था कि आज मुझे देर हो जाएगी, मेरी आज ज़रूरी मीटिंग थी और खाना बाहर से मंगवा लेना। मैंने समीर से कहा था कि वो आपको इस बात की जानकारी दे दे। कृतिका की सास गुस्से में थी। वो गुस्से से ही रसोई में जाते हुए बोली, समीर को खुद का कुछ अता पता नहीं है। वैसे भी घर के काम औरतें ही करती हैं। जल्दी से कपड़े बदल कर आओ और देखो कि अब क्या बनेगा। बच्चे भूखे हैं, जल्दी से कुछ हल्का बना दो ताकि बच्चे खाकर सो जाएं। मैं भी अपनी दवाई ले लूँगी और अपना खाना बाद में देख लेना। कृतिका को बहुत गुस्सा आ रहा था कि उसका प्रमोशन हुआ है और घर में उससे कोई पूछता ही नहीं कि तुम्हारे ऑफिस में काम कैसा चल रहा है। कृतिका देर रात तक जागकर अपने ऑफिस के लिए काम किया करती थी।
लेकिन उसके ससुराल के लोगों को केवल रसोई और खाने की ही सूझती थी। कृतिका ने सोचा, मेरे ससुराल वाले यही सोचते हैं सारी रात जागकर मैं काम करूं, लेकिन सुबह नाश्ता समय पर मिलना चाहिए। ऑफिस में कितना भी ज़रूरी काम क्यों ना हो, लेकिन बहू को घर समय पर ही आना चाहिए। मेरी जगह अगर इनका बेटा समीर होता तो ये उनसे कहती, बेटा आज का दिन कैसा रहा, तुम्हारी मीटिंग कैसी रही, तुम रात भर जाग जाग कर जिस काम के लिए इतनी मेहनत कर रहे थे वो कैसा रहा। लेकिन बहू अगर दिन रात एक भी कर दे तो भी उसकी कोई कदर नहीं। कृतिका ने जल्दी से कपड़े बदले और अपनी सास और बच्चों के लिए दलिया बना दिया। बच्चों को खिलाने लगी तो समीर भी आ गया। समीर ने गुस्से से कृतिका पर चिल्लाते हुए कहा, तुम कहाँ रह गई थी? बच्चे मुझे बार बार फ़ोन कर रहे थे, माँ भी परेशान थी। तुम अपनी नौकरी के चलते अपनी गृहस्थी को अनदेखा कर रही हो। तुमने मुझे फ़ोन किया था, लेकिन मैं अपने काम में व्यस्त था। लेकिन तुम भी थोड़ा समय निकालकर माँ के पास फ़ोन करके उन्हें देर से आने के बारे में बता सकती थी। कृतिका चुपचाप सुन रही थी। अपने पति समीर को गुस्से में देखकर आज कृतिका से रहा नहीं गया। उसने सोचा, एक तो मेरी गलती भी नहीं है, फिर भी सभी मुझे सुना रहे हैं। कृतिका ने कहा, आप लोगों को केवल खाने की चिंता है ना, बहू की तो कोई चिंता ही नहीं। मेरे काम के बारे में कोई नहीं पूछता। मैंने दिन रात मेहनत करके ये मुकाम हासिल किया है, मेरा वेतन भी बढ़ गया है। और अगर मेरी जगह आप होते तो आपकी माँ आपकी वाह वाही करती नहीं थकती। मैं भी घर के लिए काम करती हूँ ताकि हमारी दो पैसे की बचत हो जाए। तभी कृतिका की सास ने गुस्से से कहा, वैसे हमें कोई नौकरी वाली बहू नहीं चाहिए थी, तुम्हें खुद ही नौकरी करनी थी, वरना हमारे घर का गुजारा तो मेरे बेटे समीर की कमाई से चल ही रहा था। अब घर और नौकरी दोनों की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लोगी तो दोहरी चक्की में तुम ही पीसोगी। अगर तुम नौकरी नहीं करोगी तो भी हम दो वक्त का खाना तो खा ही सकते हैं। कृतिका को और ज़्यादा गुस्सा आ गया। वो कहने लगी, माँ जी, नौकरी का किसी को कोई शौक नहीं होता, मजबूरी होती है। मैं भी घर का काम ख़त्म करके दिन भर टीवी पर अपने मन पसंदीदा कार्यक्रम देख सकती हूँ। मेरा भी मन करता है मैं मेरी सहेलियों और रिश्तेदारों के साथ फ़ोन पर बातें करूँ, लेकिन मुझे तो आराम से बैठकर खाना खाने की फुर्सत भी नहीं है। आपका ज़माना और था जब एक की कमाई से घर चल जाता था, लेकिन आजकल इतनी महंगाई है, अगर दो पैसे बचाने हैं तो पति पत्नी दोनों को कमाना पड़ता है। अगर मैं नहीं कमाऊंगी तो कुछ नहीं बचेगा।
आपके बेटे समीर की कमाई से रोज़मर्रा के खर्चे ही पूरे होते हैं, फिर बच्चों के भविष्य के लिए हमें कुछ पैसे तो जोड़ने ही होंगे। अभी बच्चे छोटे हैं, आने वाले समय में बड़े होंगे, सभी की अपनी ज़रूरतें होंगी, पढ़ाई का खर्च भी बढ़ेगा। इसीलिए माँ जी, समय के साथ बदलना पड़ता है और अपने बुरे समय के लिए दो पैसे पहले से बचा कर रखने पड़ते हैं। वो ज़माना गया जब आपके मुश्किल समय में आपके रिश्तेदार आपकी मदद कर दिया करते थे। आज अगर किसी से दो पैसे उधार मांग कर देखो तो सभी की जेबें खाली नज़र आती हैं और सभी कुछ ना कुछ बहाना बनाकर टाल देते हैं, कोई किसी की मदद नहीं करता। अब समीर को भी सब कुछ समझ आ रहा था कि उसकी पत्नी कृतिका सही कह रही है, वो मेहनत करके बचत करती है, उसकी खुद की कमाई से केवल घर का खर्च ही चलता है। समीर ने सोचा, हम दोनों की बराबर की हिस्सेदारी है। समीर ने माँ को समझाया कि माँ, बेहतर ज़िंदगी जीने के लिए पति पत्नी दोनों का कमाना ज़रूरी है। समीर ने अपनी माँ से कहा, मैं कल ही एक काम वाली बाई का इंतज़ाम कर दूंगा। कल से मैं भी घर के काम में आप दोनों का हाथ बटाया करूंगा। हर काम में दोनों की, पति पत्नी की बराबर की हिस्सेदारी होनी चाहिए। साध संगत जी, आपको आज की ये साखी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साखी सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.